Hello students, I am Adarsh Tiwari and welcome to Step Up Academy. आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आया हूं मैं। तो अगर स्टूडेंट इसको आप अकेले बैठकर देख रहे हो तो मेरी एक सलाह होगी कि अपने Parents के साथ इस वीडियो को देखें और हो सके तो अपने Teachers तक भी इस वीडियो को जरूर पहुंचाएं, क्योंकि ये जो वीडियो है ये टीचर, Parents एंड स्टूडेंट सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज के इस वीडियो का टॉपिक क्या है? How to overcome maths phobia. Math phobia मतलब फोबिया मतलब आप लोग समझते हो ना कि किसी भी चीज को लेकर अगर डर बैठ जाता है तो हम आजकल उसको एक नए नए वर्ड से यहां पर डिनोट करने लगे हैं और हर उसके आगे फोबिया जोड़ देते हैं। ये पहले नहीं था हमारे पास, ठीक है। ये जो Math Phobia है, आगे हम समझते हैं कि actually what is math, maths phobia. Math से डर, मैथ्स का फोबिया क्या होता है? मतलब मैथ्स के सवालों को देखकर एंग्जियस हो जाना, एंग्जाइटी आने लगना, नर्वस हो जाना कि भैया ये जो सवाल है हमसे सॉल्व हो पाएगा कि नहीं। यही कुछ सिम्टम्स होते हैं अपने Math Phobia के, और बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं आजकल ये फील कर रहे हैं। आजकल ये फील क्यों कर रहे हैं? तो क्योंकि उनको ये करवाया जा रहा है। जिन स्टूडेंट्स तक मैं सच सच बताता हूं, यहां पर Math Phobia पे मैं एक वीडियो बना रहा हूं, बट हमारे देश भारत में Math Phobia का एग्जिस्टेंस होना ही नहीं चाहिए था। भारत हमेशा से ही ना बहुत महान महान मैथमेटिक्स, मैथमेटिशियंस का देश रहा है। आप जानते ही हैं, आर्यभट्ट भी हमारे यहां से हुए हैं, श्रीनिवास रामानुजन भी हमारे यहां से हुए हैं। और आज भी अगर आप ये बात सोचें तो फॉरेन में भारत के जो भी स्टूडेंट्स पहुंचते हैं उनकी कैलकुलेशंस को हमेशा ही अप्रिशिएट किया जाता है। ये बोला जाता है कि यार इनका तो यार क्या तो गणित है, क्या मैथ्स है इनकी, क्या कैलकुलेशन करते हैं ये लोग। भारतीय जो भी है उसके मैथ्स को ना भारतीय होने के साथ साथ ये मान लिया जाता है कि उसका मैथ्स भी अच्छा ही होगा, भले वो यहां पर एक एवरेज स्टूडेंट होगा, लेकिन फिर भी आज इंडिया में, भारत में हमें Math Phobia का सामना करना पड़ रहा है। यह भी एक फॉरेन इन्फ्लुएंस ही है। अब क्या होता है Math Phobia, अगर आप लोग इसका सामना कर ही रहे हैं तो हम थोड़ा सा देखते हैं, थोड़ा सा जानते हैं इसके बारे में। तो यहां पर क्या लिखा हुआ है, ये बोल रहा है feeling of tension, anxiety, fear of solving mathematical problems. मतलब कि टेंशन होने लगी मैथ्स की प्रॉब्लम्स को देखकर, एंग्जियस होने लगे हम लोग देखने के बाद कि मैथ्स की प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व करेंगे। यही होता है आपका Math Phobia. और अगर प्लेन सिंपल शब्दों में मैं बोलूं तो यहां पर हमने कभी भी मैथ्स को सॉल्व करने की कोशिश की, हमसे नहीं बना और हमने उसको छोड़ दिया, उसके बाद कभी कोशिश की ही नहीं। तो भाई ये सिर्फ मैथ्स नहीं है, अगर किसी भी एक चीज को आप छोड़ दोगे और दोबारा से कोशिश नहीं करोगे तो हर उस चीज से आपको डर बैठ जाएगा।
ठीक है, तो यहाँ पर जो Math Phobia है, कई बार तो ये हम खुद से अपने ऊपर ओढ़ लेते हैं कि हमने मैथ्स देखा, क्वेश्चन सॉल्व करने बैठे, अब क्वेश्चन में हमने सबसे बड़ी गलती ये कर दी कि हमने बेसिक कॉन्सेप्ट समझे नहीं और सीधे, क्योंकि हमारा पड़ोस वाला, हमारा जो फ्रेंड है वो क्या कर रहा था, मैथ्स के क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहा था, तो हमने भी उस क्वेश्चन को सॉल्व करने लगे। हमने देखा था कि उससे बन रहा है, हमने देखा कि उससे बन गए वो क्वेश्चंस और हम भी उसको सॉल्व करने लगे। बट जब हम उसको करने बैठे तो यार हमको तो समझ ही नहीं आ रहा, एकदम बाउंसर जा रहा है सीधे। तो क्यों? क्योंकि हमने बेसिक कॉन्सेप्ट्स नहीं पढ़े। बेसिक कॉन्सेप्ट्स पढ़ने बैठे तब हमको पता चला कि इसके पहले के भी कॉन्सेप्ट्स नहीं है हमारे पास। अब हमारा जो पेशेंस है ना वो टूट गया यार। अब हमको लगा कब तक पहले पहले के कॉन्सेप्ट्स पर जाते रहेंगे, ये पाप तो हमने पहले से ही कर दिया है, हमने बेसिक्स तो पहले से ही ध्यान नहीं दिए। तो भाई अब हमने बोल दिया कि यार मैथ्स हमसे नहीं बनता, मैथ्स को हमने छोड़ दिया, हमने त्याग दिया, बोला भैया मैथ्स हमारे लिए है ही नहीं। ठीक है, और अब हमने किस चीज का नाम दे दिया, Math Phobia का। यार मेरे से तो Math Phobia है, मेरे को तो Math Phobia है यार, मैथ्स को तो देखते ही ना मेरा मन करता छोड़ के भाग जाओ यार, बुक खोलता हूं नींद आ जाती है। क्यों नहीं आएगी नींद? एक बात बताइए आप, आपने जब बेसिक कॉन्सेप्ट्स पर ध्यान ही नहीं दिया, क्वेश्चंस बन नहीं रहे हैं, तो दिमाग चलेगा ही नहीं ना, बोलेगा सो जा यार, इससे अच्छा क्या खोल के बैठा है, समझ तो कुछ आ नहीं रहा है। तो ये जो Math Phobia है ये आप लोगों ने अपने ऊपर लाद लिया है। ऐसा एज सच Math Phobia जैसा कोई वर्ड ना एग्जिस्ट ही नहीं करना चाहिए था अगर हम अपनी प्रैक्टिस पर रेगुलरली अच्छे से ध्यान देते होते तो। एक तो ये बात हुई कि हमने खुद से ही उसको ओढ़ लिया। दूसरा जो है ना यार, ये जो Parents हैं इनका प्रेशर भी Math Phobia का एक बहुत बड़ा कारण बन जाता है। हमारे पेरेंट एक्सपेक्ट करते हैं कि भैया बच्चा जो है पंचानवे के ऊपर नंबर लेकर आए या सौ में से सौ लेकर आए मैथ्स में। अब Teachers भी बोलते यही है कि भाई मैथ्स तो बहुत स्कोरिंग होता है और बच्चे को सौ में से सौ लाना चाहिए। अब बच्चे की तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहा कि क्या शुरुआत से हमने इतना बेसिक कॉन्सेप्ट पर ध्यान दिया है बच्चों के, क्या उसको हमने शुरुआत से ये बताया कि पढ़ना सिर्फ नंबर लाने के लिए नहीं है, या आपका नॉलेज भी इंक्रीज करना है और साथ में भाई आपके लिए जो आपका दिमाग है, आपके जो इमेजिनेशन की पावर है, उन सबको खोलना भी जरूरी है। और पढ़ाई से ये सारी चीजें होती हैं। पढ़ाई एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, नंबर मत लेकर आओ लेकिन पढ़ाई जरूर करो। कभी ये समझाया हमने? कभी नहीं समझाया। भाई आगे जीवन जीना है तो नंबर लेकर आओ और नंबर के बिना कोई चीजें पॉसिबल नहीं है, सिर्फ यही बताया गया। तो बच्चे के पास ना नॉलेज वाला जो पॉइंट है ना, पॉइंट ऑफ व्यू है, वो तो छूट ही जाता है। उसके पास सिर्फ एक ही चीज है, तो यार कुछ भी करके नंबर लेकर आना है, ये फॉर्मूला समझ में नहीं आना, रट लेता हूं, नंबर लेकर आता हूं। वो प्रेशर में ना उसी चीज पर एकदम लग जाता है। कभी भी किसी चीज पर अगर आप किसी इंसान पर आप प्रेशर बनाओगे ना, Parents में खास तौर से आपसे कहना चाहता हूं, तो भाई वहाँ पर उसका जो हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी है वो खत्म हो जाएगी।
अब पूरी तरीके से उसका दिमाग सिर्फ एक तरफ ही कॉन्सेंट्रेट हो जाएगा कि Parents को प्राउड फील करवाना तो नंबर लेकर आना है, मार्क्स लेकर आना है। कॉन्सेप्ट पर ध्यान नहीं दे रहा है वो, नॉलेज गेन करने पर ध्यान नहीं दे रहा है वो। अब सिर्फ और सिर्फ सिर्फ एक ही काम कर रहा है वो, नंबर्स कैसे लाएं, नंबर्स कैसे लाएं, इसी पे लग गया है। ये प्रेशर आपने बनाया। अब नंबर्स के लिए उसने मैथ्स के फॉर्मूले को रट लिया। यार बायोलॉजी, हिस्ट्री, ऐसे कोई सब्जेक्ट्स हों तो रट के नंबर ला सकते हो आप, कुछ हद तक फिजिक्स के थ्योरेटिकल कंसेप्ट्स में भी ला सकते हो, कॉन्सेप्ट्स में, बट जहां पर न्यूमेरिकल की बात आती है रटने से काम नहीं चलता। और ये बात बच्चे को बहुत जल्दी समझ में आ जाती है। वो बोलता है यार मैंने फॉर्मूला रटा था, इसमें मैं अप्लाई कर देता हूं, आंसर आ जाएगा। एक क्वेश्चन में तो आ गया, दूसरे क्वेश्चन में गया भैया कॉन्सेप्ट ही चेंज हो गया। वहां पर आपको उस फॉर्मूले को अप्लाई तो करना था लेकिन अलग तरीके से करना था, थोड़ा सा वर्ड्स में हेर फेर हो गया, आंसर गलत आ गया। अब बच्चे को लगा डर कि यार फॉर्मूला रटने के बाद भी हमसे नहीं बन पा रही ये चीजें, तो क्या आ गया उसमें, Math Phobia. उसने बोला यार Parents ने तो भाई डिमांड करी है 100 नंबर लाने, 95 लाने, हमसे क्वेश्चन बन नहीं रहा। अब टेंशन चालू कि भाई जब एग्जाम आएगा तो हम क्या करेंगे, कैसे प्रिपेयर करेंगे, कैसे नंबर्स लेकर आएंगे, कैसे Parents को प्राउड फील करवाएंगे। और पेरेंट तो भैया बोल के रखें आठ आठ घंटे पढ़ो नंबर लेकर आओ, आठ आठ घंटे पढ़ो नंबर लेकर आओ। ये नहीं सोच रहा है कि बच्चे के दिमाग में किसी सब्जेक्ट को लेकर आप डर पैदा कर दे रहे हो। तो ये हो गई Parents से आने वाली बात कि Math Phobia एक तो खुद से आया, दूसरा Parents से आया, तीसरा एक बहुत बड़ा योगदान Teachers का होता है। Teachers क्या करते हैं ना भाई, सबसे ज्यादा जो डर है टीचर ही बैठा देते हैं। कैसे? अब मैंने मान लो बच्चे को बोला कि भैया क्वेश्चन सॉल्व करना चालू करो यार, उसने क्वेश्चन सॉल्व किया, आंसर नहीं आया, तो मैंने क्या किया, डांट दिया उसको, ये कैसे पढ़ाई कर रहे हो, चलो ऐसे पढ़ाई करोगे तो कभी पास नहीं हो पाओगे, फेल हो जाओगे, गधे हो तुम। इतना बोलना काफी है, जीवन भर के लिए आपने उस बच्चे में भर दिया Math Phobia. आपने स्कूल किया उसको, आपने उसको डांटा, आपने उसके एफर्ट्स की प्रशंसा नहीं करी बिल्कुल भी, आपने उसको मोटिवेट नहीं किया कि भैया चल तूने 30% तो सही सॉल्व किया, 50% तो सही सॉल्व किया, आगे धीरे धीरे मैं तेरे साथ हूं ना, तो धीरे धीरे तो भाई हम इसको 100% तक लेकर जाएंगे, उसके बाद कभी नहीं भूलोगे आप इन सारी चीजों को, आप हमेशा बहुत अच्छे से सॉल्व करोगे। आपने भी क्या भर दिया उस पर, Math Phobia. बात समझ में आ रही है? तो मतलब कि खुद से भी आया, Parents से भी आया, टीचर से भी आया। तो इसका जो Math Phobia का हल है ना, सॉल्यूशन है, अकेले एक इंसान पर नहीं है, उनको तीनों को मिलना पड़ेगा। भाई तीनों जो हैं वो स्टूडेंट का भला ही चाह रहे हैं, ये बात मैं बिल्कुल मानता हूं। पेरेंट भी चाहता है मेरा बच्चा बहुत अच्छा करे, स्टूडेंट, स्टूडेंट तो खुद चाहेगा ही कि मैं बहुत अच्छा करूं, और टीचर भी चाहता है कि मैं बहुत अच्छा करूं, मेरा बच्चा बहुत अच्छा करे।
लेकिन तीनों ने अपने ऊपर भी प्रेशर लादा और स्टूडेंट के ऊपर भी प्रेशर लादा और ला दिया उसमें क्या, Math Phobia. तो ये जो डर बैठ गया, और ये डर बैठा क्यों है? नंबर लाने के लिए बैठा है, किसी को प्राउड फील करवाने के लिए बैठा है, सिर्फ और सिर्फ इसलिए बैठ गया डर, और ये आ चुका है आप में क्या, Math Phobia. अब अगर आ ही चुका है, जो कि किसी भी भारतीय में आना नहीं चाहिए था, बट वो आ चुका है, तो अब देखते हैं कि इनकी रेमेडीज क्या हो सकती हैं, कैसे इनसे हम भाई निजात पाएं, कैसे आगे बढ़ें। ठीक है, चलो तो सबसे पहले तो भाई टीचर को क्या करना चाहिए। ठीक है, एक टीचर के पर्सपेक्टिव से मैं बोलना चाहूंगा, मैं टीचर हूं, मैंने खुद देखा हुआ है, मैंने दोनों ही तरीके आजमाए हुए हैं। कभी-कभी फ्रस्ट्रेशन में मैं बच्चों को डांट देता हूं, लेकिन फिर मुझे समझ में आता है यार बच्चा है वो मुझसे सीखने आया है, अगर मैं डांट ही दूंगा उसको तो फिर मेरा टीचर होने का मतलब क्या है, मैं सिखा ही नहीं पा रहा हूं उसको। अब उसका लेवल कुछ भी हो, हम कौन होते हैं किसी का लेवल जज करने वाले यार। आपके पास वो इलेवेंथ में आया, इलेवेंथ से पहले टेंथ तक उसकी क्या सर्कमस्टांसेस थे, कैसे उसने पढ़ाई करी, हम कौन होते हैं उसको सोचने वाले। अब लेकिन हमारे पास आ गया तो हमारी पूरी जिम्मेदारी बचती है कि अगर टेंथ तक उसने ठीक से नहीं भी पढ़ाई करी है तो हम उसको सपोर्ट करें और इलेवेंथ और ट्वेल्थ में एक बेटर रिजल्ट ला कर दें पहले के मुताबिक। ठीक है, अब ये जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ का बेटर रिजल्ट की मैं बात कर रहा हूं, वो ये बात होती है कि भाई उसने टेंथ में नहीं किया कुछ, इलेवेंथ ट्वेल्थ में हम उसके साथ हैं, हम उसको कॉन्फिडेंस देंगे, हम उसको उतना पढ़ाएंगे जितना हमें आना चाहिए, जितना हमें आता है। अगर मैंने सिर्फ इतना उसके दिमाग में भर दिया कि भाई उसका जो कॉन्सेप्ट है वो उस लेवल तक पहुंच गया कि वो अप्रोच डेवलप करके क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहा है, तो उतने में मेरी जीत हो गई है। बच्चे में खुद से इंटरेस्ट आ गया, अब बच्चा खुद से क्वेश्चन सॉल्व करेगा और मैं और बच्चा दोनों जीत जाएंगे। बस उसको कॉन्फिडेंस देना कि भाई तू क्वेश्चन सॉल्व कर सकता है यार, ये तरीके होते हैं, तो सीख मेरे साथ बैठ, गलती करेगा ना कोई दिक्कत नहीं, मैं हूं तेरे साथ। मैं Parents से भी बात करूंगा, नहीं लाना तेरे को पहले मार, मार, पहली बार में ही सौ नंबर, चालीस नंबर आ रहे हैं ना, काफी है, चालीस के बाद साठ लाएगा, सत्तर लाएगा, सत्तर में भी सब कुछ हो जाएगा भाई, अच्छा अच्छे कैंपस सिलेक्शन हो जाएंगे, क्योंकि अब इंप्रूवमेंट चालू हो गया है आप में, आपने एक सही ट्रैक को पकड़ लिया है, अब आप डाउन नहीं जा रहे हो। कुछ परसेंटेज ही सही लेकिन ऊपर आ चुके हो और अब जीवन में हमेशा आपका ग्रोथ ही होगी क्योंकि आपने सही ट्रैक पकड़ लिया। तो टीचर को क्या नहीं करना चाहिए? Shouldn't start scolding student when their answers are wrong. मतलब कि भैया अगर उनके आंसर्स गलत हो रहे हैं तो उनको डांटने मत लग जाओ यार। मैं भी नहीं करता, मैंने छोड़ दी ये सारी चीजें, मैंने देखा है इस पे इंपैक्ट होते हुए बच्चों को। एक अच्छा खासा मतलब खिला हुआ पौधा मुरझा जाता है अगर हम उसको सिर्फ डांटते रहेंगे तो। और मैंने बिल्कुल पॉजिटिव इफेक्ट भी देखा है।
अगर हमारे यहाँ हम किसी किसी स्टूडेंट को कॉन्फिडेंस बिल्ड करें, उसको पहले इजी क्वेश्चन दें, चल बेटा सॉल्व कर, चार लोगों के सामने उसकी तारीफ करें, तो अब उसको लगता है कि यार मैं टीचर की ना गुड बुक्स में आ चुका हूं, अब मुझे इस टीचर के आंखों को ना भाई कभी भी नीचे नहीं झुकने देना है। तो वो खुद से मेहनत करने लगता है और हमेशा कोशिश करता है कि यार मैं अच्छा करके दिखाऊंगा। यहां पे आधी जीत हमारी हो जाती है। हमको क्या करना होता है, बस उसको कॉन्फिडेंस देना होता है। उसके बाद जो टफ क्वेश्चंस हैं आधा भी करेगा ना वो तो बहुत है। उसके बाद आप बताओ उसको कि भैया कर इसको पूरा कैसे करते हैं, अगला क्वेश्चन वो 100% सही करेगा और आपके लिए वो बहुत अच्छी कोशिश और प्रैक्टिस करके बहुत अच्छे मार्क्स ला कर देगा। ये मेरा वादा है सारे टीचर से भी, इसको अपनाओ, कैसा भी स्टूडेंट हो, ठीक है। एक तो सबसे पहली बात, कभी किसी को गधा, डफर, डम्ब ऐसे वर्ड्स यूज मत करो और हमेशा उसको प्रोत्साहन देते हुए, कॉन्फिडेंस देते हुए अच्छे से पॉजिटिव एनवायरनमेंट में पढ़ाई करवाओ, 100% आपके रिजल्ट्स बहुत अच्छे आएंगे, ठीक है। Should appreciate the efforts made by students and develop interest in their maths, ठीक है। और मैथ इज क्रिएटिव, ये बताओ भैया, मैथ्स क्रिएटिव लोगों का काम होता है। हर कोई इंसान जीवन में अगर मैथ्स ना करे तो भाई उसका जीवन पॉसिबल ही नहीं है। मतलब अगर कोई सब्जी भाजी भी बेच रहा है तो भी उसको मैथ्स आना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर उसने सही से कितने किलो की सब्जी कितने रुपए में आ रही है नहीं काउंट किया तो उसका जीवन तो ऐसे ही चला जाएगा ना। तो मैथ्स हमेशा चाहिए और क्रिएशंस के लिए चाहिए, क्रिएटिव लोगों के लिए मैथ्स बहुत ज्यादा जरूरी है। यहां पर अलग-अलग दिमाग से आप अलग-अलग फॉर्मूलेज यहां पर बनाते हो। आपको मालूम है श्रीनिवास रामानुजन जी जो हैं वो पहले डिराइव कर देते थे रिजल्ट्स को और फिर बाद में उसका पूरा सॉल्यूशन लिखते थे। मतलब ऐसे ऐसे क्रिएटिव लोग हुए हैं। पाई की वैल्यू क्या होती है, ये सब क्रिएटिव लोग ही तो सोच सकते हैं। सर्कल से कैसे आप ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज को निकालते हो, ये सब क्रिएटिव लोग ही सोच सकते हैं। मैथ्स बहुत ही क्रिएटिव सब्जेक्ट है और मैं हमेशा एक बात कहता हूं, भले केमिस्ट्री को हिंदी में रसायन बोलते हैं, लेकिन असली रस हमेशा मैथ्स में आता है, ठीक है। तो ये टीचर का काम है, टीचर को इतनी सारी चीजें करनी चाहिए। दूसरी बात क्या, What parents should do. अब पेरेंट को ना कभी भी किसी भी स्टूडेंट के ऊपर नंबर का प्रेशर नहीं थोप देना चाहिए। हमेशा पॉजिटिव रहो यार, आपका बच्चा 40 नंबर ला रहा है ना, आपका बच्चा है वो। अगर आप उसको एकदम से ही नेगेटिव कर दोगे ये बोल के कि भैया फलाना फलाना जी का लड़का, किसी का सरनेम नहीं लूंगा, आजकल शर्मा जी वर्मा जी बहुत जबरदस्ती बेचारे बदनाम हो जाते हैं, तो उनका लड़का इतने परसेंटेज लेकर आ रहा, तू क्यों नहीं ला रहा बेटे, तू भी लेकर आ। डाउन कर दिया आपने। कंपेयर ही क्यों करना है, वो आपका बेटा है ना, क्यों कंपेयर करना है उसको? सबसे पहले तो बताओ भाई कि हम हमेशा पॉजिटिवली आपके साथ लगे हुए हैं, आप मेहनत करो बस, रिजल्ट जो भी आएगा वो कोई बात नहीं, उसको रहने दो साइड में। आपकी मेहनत अगर पॉजिटिव वे में जा रही है तो हमेशा रिजल्ट भी पॉजिटिव ही आएगा।
दूसरी बात, don't force child to study, मतलब कभी फोर्स करके स्टडी मत करवाओ, उनको ये जरूरत का एहसास दिलाओ कि भैया हाँ स्टडी करना है आपको, ठीक है। और फोर्स नहीं करो कि भैया बैठ पांच घंटे पढ़ाई कर, नहीं बैठेगा वो, और बैठेगा भी तो पांच घंटे वेस्ट हैं, वो पांच घंटे उसके लिए, आपके लिए, सबके लिए वेस्ट है, खुद की इच्छा से बैठा ही नहीं है वो, कुछ नहीं कर पाएगा। तो फोर्स मत करो उसको स्टडी के लिए। दूसरी बात, मतलब तीसरी बात है यहां पर, don't put pressure of mark, जो सबसे पहले मैंने बता दिया आपको कि कभी भी भैया मार्क का प्रेशर उसके ऊपर ना बनाया जाए। तो बात समझ रहे हैं Teachers एंड Parents, मेरा बिल्कुल दिल से दरख्वास्त है आप लोगों से कि इन सारी चीज़ों को अच्छे से फॉलो कर लो प्लीज़ यार, ठीक है। चलें तो अब final step, what student should do. अब टीचर और Parents अपना अपना काम कर सकते हैं, लेकिन स्टूडेंट ने अगर ढंग से अपना काम नहीं किया तो मेरा इतनी सारी बताई हुई बात कोई मायने नहीं रखती, और टीचर और Parents के किए गई पॉजिटिव चीजें भी कोई मायने नहीं रखती। सेल्फ इवेल्युएट, खुद को इवेल्युएट करो भाई। आप लोग बैठो, आप ये सोचो कि मैथ्स का फोबिया आया क्यों है, क्यों है। टीचर ने ठीक है प्रेशर डाला, Parents ने प्रेशर डाला, लेकिन ये प्रेशर डाला क्यों हम पर? कहीं ना कहीं हम इस सब्जेक्ट में कहीं ना कहीं तो लैक कर रहे होंगे, कुछ ना कुछ तो हमसे गलती हुई है, ये सोच सकते हो, और सिर्फ आप ही सोच सकते हो, और कोई नहीं बता सकता कि ये गलती क्यों हुई है और कैसे हुई है। बट अगर हो गई है तो अब मौका है उसको सुधारने का। सबसे पहली चीज जो आपको करना है, अगर गलती से आपके दिमाग में Math Phobia नाम का वर्ड आ गया है तो निकाल कर फेंक दो बाहर। कुछ नहीं होता है Math Phobia, कुछ भी नहीं होता है Math Phobia. अगर आप ये ठान लो कि हमको इस चीज को करना है सॉल्व, तो आप वो करके रहोगे, ठीक है। सबसे पहले तो क्या करना है, don't think of any exam और test, study just to gain knowledge. मतलब ये मत सोचो यार कि आपके पास टेस्ट आने वाला है, आपके पास एग्जाम आने वाला है और उसके लिए मुझे पढ़ना है। शुरुआत से पढ़ो ना, शुरुआत से पढ़ो, नई किताब आई है, नया नॉलेज मिलेगा मुझे। शुरुआत से पढ़ते हैं, सारी चीजों को अच्छे से समझते हैं। प्रैक्टिस अगेन एंड अगेन, तो बार बार लगातार प्रैक्टिस करते जाओ, बिल्कुल करते जाओ, क्योंकि प्रैक्टिस ही आपको एक दिन सक्सेसफुल बनाएगी। Then clear all your basic concepts. ये सारे पॉइंट्स ना मैं एक बार अच्छे से बताऊंगा, सारे पॉइंट्स पढ़ लो पहले आप लोग। Prepare notes and study from them, ask your doubts, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो अब इन सारे पॉइंट्स का सार ये हो रहा है, देखो क्या होता है ना कि हम किसी भी क्वेश्चन को लेकर बैठे, हमको ये समझ में आया कि क्वेश्चन हमसे नहीं बन रहा, तो हम उसके एकदम डीप में जाएं कि भैया क्यों नहीं बन रहा। तो इसका एक रूट कॉज हमें समझ में आएगा कि भैया जब क्वेश्चन हमने पढ़ा तो यही वर्ड हमको समझ में नहीं आया। अब वो जो था वो बेसिक कॉन्सेप्ट से लिया हुआ वर्ड था, तो अगर वो चीज़ मुझे समझ में नहीं आई तो मैं क्या करूंगा, तो उसके बेसिक कॉन्सेप्ट पर जाऊंगा उसको क्लियर करने के लिए, उसको अच्छे से पढ़ो।
अब उसको समझ में आया तो ठीक, नहीं आया तो डाउट पूछो। कितनी भी सिली डाउट होगी, कोई भी डाउट सिली नहीं होती। सबसे पहले तो ये सिली डाउट जो वर्ड है वही गलत है। कोई भी डाउट सिली नहीं होती। आप बेझिझक बिना शर्माए अपने टीचर से अपनी डाउट पूछें, क्योंकि जब तक डाउट नहीं पूछेंगे और शर्माएंगे तब तक आपके कोई भी कॉन्सेप्ट जो हैं वो क्लियर नहीं हो पाएंगे। इस बात को बिल्कुल अच्छे तरीके से याद रखो कि जब कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आ रहा है तुरंत डाउट पूछो और अपना डाउट वहीं पर खत्म करो और अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करो। इसके बाद जब कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा तब क्या करना है, तो यहां पर जब डाउट क्लियर हो जाए आपकी, तो अब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, अब क्या करना है, तो सबसे पहली चीज करो नोट्स बनाओ, खुद से नोट्स बनाओ। नोट्स कैसे बनाओगे उसका वैसे एक और वीडियो बनाया हुआ है मैंने, वो देख लेना आप लोग, लेकिन इस वीडियो में भी बता देता हूं मैं आपको कि भाई नोट्स बनाने के लिए आपको सिर्फ एक टेक्निक यहां पर लगानी है। सबसे पहले पढ़ो क्या लिखा हुआ है, देन उसको पूरा का पूरा उतारो समझ के खुद के वर्ड्स में, देखो क्या वो मैच कर रहा है, कहीं कुछ गलत तो नहीं लिख दिया। अगर नहीं लिखा है तो बहुत अच्छी बात है, लिख दिया तो फिर से लिखो जब तक वो परफेक्ट ना हो जाए। और हर एक कॉन्सेप्ट को ऐसे ही लिखो एंड उसके बाद सिर्फ और सिर्फ अपने नोट्स से पढ़ो। पूरा कंप्लीट नोट्स जब हो जाएंगे ना और उससे बार बार पढ़ोगे तो वो आपकी फोटोग्राफिक मेमोरी बन जाएगा। जब भी आप एग्जाम में उस कॉन्सेप्ट को सोचोगे ना तो आपको फोटो याद आएगी, यार क्या राइटिंग में मस्त तरीके से लिखा था मैंने, वो कॉन्सेप्ट ही याद आ जाएगा तुरंत। तो नोट्स इस तरीके से बनाओ और जो क्वेश्चंस हैं उनकी प्रैक्टिस बार बार करो। मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं एक्चुअली फोबिया क्या होता है। मैं ना छोटी जगह से था, बचपन में हम लोग नदी तालाब में जाते थे नहाने के लिए, बढ़िया एकदम। अब क्या करते थे उस टाइम पर कि पेड़ वेड़ रहते थे ना, ऊपर से मस्त छलांग लगाते थे। फिर क्या किया, हम यहाँ पर आकर हमने स्विमिंग पूल ज्वाइन किया। अब वहाँ पर भी मस्त रैंप से ऊपर से जाके काफ़ी हाइट हाइट से हम वहाँ पर डाइव करते थे, इंस्ट्रक्टर हमें सिखाता था, हम डाइव करते थे। अब वहाँ से कॉलेज के दिनों के बाद से 10-15 साल हो गए, 10-12 साल, इतने नहीं, ज़्यादा ज़्यादा बोल दिया मैंने, इतना बड़ा नहीं हूँ मैं, ठीक है, काफ़ी साल हो गए। तब हमने ये सारी चीज़ें छोड़ दी। अब सडनली कुछ टाइम पहले की बात है, 6-7 महीने की, हम एक स्विमिंग पूल में गए ऐसे ही, और वहाँ पर डाइव करने की मैंने कोशिश करी। मैं गया, मैं थोड़ा सा नी, नीचे जाकर जैसे ही देखा मुझे डर लगने लगा। यार मुझे लगा यार ये तो मुझे फोबिया आ गया भैया हाइट का, क्या बोलते हैं उसको, मैं तो अच्छा वो नाम ही नहीं पता था मुझे। तो अब मैंने फिर से कोशिश करी, नहीं कर पाया, फिर से कोशिश करी, नहीं कर पाया। मैं वापस आ गया नीचे, आराम से स्विमिंग पूल में नहा कर तैर कर चले गए अपन, ठीक है, स्विमिंग करके, हाँ वही जो भी आप लोग बोलते हो, एकदम मस्त विदेशी स्टाइल में। इसके बाद क्या हुआ, कुछ दिन बाद फिर स्विमिंग पूल में गए, फिर मैंने कोशिश करी कि करके देखते हैं, नहीं कर पाया। मैंने सोच लिया कि भैया फोबिया है मुझे, तो अब मैं छोड़ देता हूँ इन सारी चीज़ों को, नहीं करना मुझे। लेकिन फिर मैंने सोचा यार इस चीज़ का फोबिया बचपन में क्यों नहीं था? अगर होता फोबिया टाइप की ही कोई चीज़ होती तो हमेशा से मेरे पास होता ना, तो हमेशा से मुझे यहाँ पर ख़राब होना चाहिए था, ये नहीं आना चाहिए था मुझे भैया देख कर कूद नहीं पाता मैं, हाइट से मुझे डर ही लगता हमेशा से, बट बचपन में तो नहीं था, ठीक है, कॉलेज में भी नहीं था, अभी अचानक से क्यों हो गया?
तो मुझे समझ में आया यार दस सालों से मैंने ये चीज़ छोड़कर रखी, मैंने प्रैक्टिस ही नहीं करी। प्रैक्टिस नहीं करी तो अब जब मैं करने जा रहा हूं इसको तो फर्स्ट टाइम जैसा हो रहा है। और अगर ये फर्स्ट टाइम जैसा हो रहा है तो हर बार पहली बार किसी भी चीज़ को करने में झिझक तो होती है, डर लगता है। अगर उस डर को हमने वहां से दूर नहीं किया तो हमने वो फोबिया बना लिया, और अगर कर दिया तो फिर हम कभी डरेंगे नहीं। मैं गया और डाइव कर दिया मैंने बिना सोचे, और उसके बाद से फिर मुझे डर नहीं लगा। तो फोबिया जो मैथ्स का है ना, वो भी आपके साथ कुछ इसी तरीके से है। आप रिलेट करो, फिफ्थ सिक्स क्लास तक सबकी मैथ्स अच्छी होती है, किसी को भी मैथ्स में प्रॉब्लम नहीं होती। जिससे पूछो फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है, सब बोलते हैं mathematics, बहुत अच्छे नंबर आ रहे हैं। फिर अचानक से फोबिया कैसे आ सकता है आप लोगों को? पॉसिबल ही नहीं ना। सिर्फ और सिर्फ हमने प्रैक्टिस कम कर दी है, हमने बेसिक कॉन्सेप्ट्स पर ध्यान देना कम कर दिया, मेहनत कम कर दी है, क्योंकि चीजें अब थोड़ी सी टफ होने लगी हैं तो हम उसको देखते हैं, हम सोचते हैं कि अगर पढ़ेंगे तो भी समझ में नहीं आएगा, इससे अच्छा तो पढ़ो ही मत। पढ़ते नहीं हैं तो फोबिया बन जाता है। दूर हो गए हैं, डर गए हैं, हमने डाइव लगाया ही नहीं उस क्वेश्चन में, उस कॉन्सेप्ट पर हम गए ही नहीं, देखकर ही डर गए, तो फिर फोबिया कैसे नहीं बनेगा? आप समझ पा रहे हैं, आप रिलेट कर पा रहे हैं इस चीज को? तो मेरा बस इतनी सी बात मान लो कि कोई भी कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता है तो प्रैक्टिस करो ज्यादा से ज्यादा, कॉन्सेप्ट को क्लियर करो, अपने टीचर से जाकर पूछो, हर एक डाउट को पूछो, नोट्स प्रिपेयर करो, अगेन एंड अगेन क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते जाओ, आप कभी भी खराब मार्क्स नहीं लाओगे मैथ्स में। ठीक है, अगर एक बार आप नहीं भी सफल हो पा रहे हो, फिर से कोशिश करो। इसी बात पर सोहनलाल द्विवेदी जी की एक कविता याद आती है मुझे कि असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो, कहां कमी रह गई देखो और सुधार करो, जब तक सफल ना हो जाओ नींद और चैन को त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान छोड़कर मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती और कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती। तो अगर आप हमेशा ही कोशिश करते जाएंगे, प्रैक्टिस करते जाएंगे, तो कभी भी आपकी हार नहीं होगी। आप, आपके Parents, आपके Teachers सब साथ में जीत जाएंगे और इस फोबिया से तो भाई बहुत ही अच्छे तरीके से जीत जाएंगे, ओवरकम हो जाएंगे। जीवन में कभी नहीं सोचेंगे कि Math Phobia नाम की कोई चीज होती है। तो आपको समझ में आ रहा है कि आपको क्या करना है। सिर्फ जहां पर डर लग रहा है वहां पर डाइव करना है कॉन्सेप्ट्स में, डाइव करना है क्वेश्चंस में, उसको क्लियर करना है, अगेन एंड अगेन प्रैक्टिस करनी है, नॉलेज के लिए पढ़ना है, नंबर के लिए नहीं पढ़ना है। और मैथ्स में हमेशा ही अपने आप अच्छे नंबर आ जाएंगे। भूल जाओ उस चीज को कि नंबर क्या होता है। हमेशा मैथ्स में आप सफल होगे, कभी भी Math Phobia का नाम आपके दूर दूर तक भी ख्यालों में भी नहीं आएगा। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। इसी के साथ इस वीडियो को हम करेंगे खत्म। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए, अपने friends, family, relative, even parents and teachers तक इसको शेयर कीजिए। Math Phobia का नाम ही भूल जाइए और ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस हम हमेशा आपके लिए बनाते रहेंगे। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, keep studying and take care.